दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास बुलेटिन Khabar Din Bhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देश में कोरोना की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। बीते 24 घंटे में भारत में 2,73,810 नए मरीज मिले हैं और 1619 लोगों की मौतें हुई हैं। भारत में अब कुल संक्रमितों की संख्या एक करोड़ पचास लाख इकहत्तर हजार पर पहुंच गई है। एक्टिव मरीजों की संख्या उन्नीस लाख उनतीस हजार तीन सौ उनतीस है, जबकि अब तक कुल एक लाख अठहत्तर हजार सात सौ उनहत्तर लोग कोरोना से जान गंवा चुके हैं। इसे रोकने के लिए अब तक बारह करोड़ अड़तीस लाख तिरपन हजार लोगों को कोरोना की वैक्सीन दी जा चुकी है। कोविड संक्रमण और उससे होने वाली मौतों को रोकने के लिए तमाम तरह के उपाय किए जा रहे हैं। दिल्ली में आज सोमवार से छह दिनों के लिए लॉकडाउन लगाने का ऐलान किया गया है। कोरोना महामारी को देखते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल अनिल बैजल की बैठक में इसका फैसला लिया गया। सीएम केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली में अगले सोमवार की सुबह पांच बजे तक यह लॉकडाउन जारी रहेगा। दरअसल दिल्ली में पिछले 24 घंटे में 23,500 कोविड मामले सामने आए हैं। संक्रमण दर अधिक होने के कारण कर्फ्यू और लॉकडाउन का ऐलान करना पड़ा है। दिल्ली की तरह राजस्थान में भी अशोक गहलोत सरकार ने 3 मई तक लॉकडाउन लगा दिया है। लगातार बढ़ते कोरोना संक्रमण के मामलों को देखते हुए गहलोत सरकार ने यह लॉकडाउन इम्पोज किया है। इसे जन अनुशासन पखवाड़ा नाम दिया गया है। लॉकडाउन के दौरान जरूरी सेवाओं को छोड़कर अन्य सभी सेवाओं को बंद रखने का आदेश है। बाजार, मॉल, सिनेमाघर और रेस्तरां बंद रहेंगे। वहीं होम डिलीवरी के लिए छूट रहेगी। इंडस्ट्रीज को भी लॉकडाउन में छूट दी गई है। देश में घरेलू उड़ानों से यात्रा करने पर प्रवासियों को अब अपनी यात्रा की तारीख और समय में बदलाव के लिए कोई चार्ज नहीं देने होंगे। विमान सेवा कंपनियों ने घरेलू मार्गों पर बिना शुल्क यात्रा की तारीख में बदलाव का ऑफर दिया है। हालांकि यह ऑफर सीमित समय के लिए है। एयरलाइन इंडिगो ने कहा है कि यात्री 17 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच यात्रा के लिए और इसी दौरान बुक कराए गए टिकट पर बिना शुल्क तारीख में बदलाव कर सकते हैं, जबकि एयर एशिया से यात्रा करने वाले यात्री 15 मई तक यात्रा की तारीख और समय में जितनी बार चाहें बदलाव कर सकते हैं और यह सर्विस मुफ्त होगी। जाहिर है पेंडेमिक काल में कई बार यात्रा तिथियों में बदलाव की गुंजाइश होती है। ऐसे में यह ऑफर थोड़े दिनों के लिए ही सही, लेकिन राहत देने वाला है। उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव के दूसरे चरण में 20 जिलों में चुनाव चल रहे हैं। आज लखनऊ समेत 20 जिलों में वोटिंग हो रही है। पेंडेमिक काल में कोरोना संक्रमण और सुरक्षा के लिहाज से यहां पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। सत्तावन कंपनी पीएसी और 10 कंपनी सीआरपीएफ के सैन्य बल तैनात किए गए हैं। आज लखनऊ, सुल्तानपुर, गोंडा, मुजफ्फरपुर, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, बिजनौर, अमरोहा, बदायूं, एटा, मैनपुरी, कन्नौज, इटावा, ललितपुर, चित्रकूट, प्रतापगढ़, लखीमपुर खीरी, महाराजगंज, वाराणसी और आजमगढ़ में वोटिंग हो रही है। मशहूर सिंगर सोनू निगम ने कुंभ मेले को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। कोरोना महामारी के बीच हरिद्वार में आयोजित कुंभ मेले को लेकर सोनू निगम ने साफ कहा कि यह आयोजन नहीं होना चाहिए था। दरअसल महाकुंभ में शामिल करीबन 1700 से ज्यादा लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इनमें साधु संतों के अलावा श्रद्धालु शामिल हैं। सोनू निगम ने अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर करते हुए कहा कि मैं किसी और के बारे में कुछ नहीं कह सकता, लेकिन एक हिंदू होने के नाते ये जरूर कह सकता हूं कि कुंभ मेला नहीं होना चाहिए था। दरअसल सोनू निगम मस्जिदों पर लाउडस्पीकर के खिलाफ बोलकर विवादों में रह चुके हैं, तब उनका बहुत विरोध हुआ था। महाराष्ट्र में कोरोना के कोहराम के बीच चल रही रेमडेसिविर की कालाबाजारी को लेकर कांग्रेस ने मोदी सरकार और बीजेपी पर हमला बोला है। आज कांग्रेस नेता और पूर्व सीएम अशोक चौहान और सुप्रिया श्रीनेत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में पकड़े गए दवा सप्लायर का संबंध बीजेपी से बताते हुए इसके लिए मोदी सरकार की खिंचाई की। अशोक चौहान ने कहा कि एक तरफ महाराष्ट्र में मौत का तांडव मचा रही महामारी को रोकने महाविकास आघाड़ी सरकार जी जान से प्रयास कर रही है, वहीं बीजेपी और मोदी सरकार के इशारे पर रेमडेसिविर की कालाबाजारी हो रही है। कांग्रेस ने इसके लिए बीजेपी की निंदा की है। कांग्रेस ने जहां रेमडेसिविर को लेकर बीजेपी पर हमला किया, वहीं महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने महाविकास आघाड़ी पर पलटवार किया है। फडणवीस ने कहा कि जिस मेडिकल स्टॉकिस्ट को पुलिस ने रेमडेसिविर की कालाबाजारी के अंदेशे में हिरासत में लेकर जबरन कार्रवाई की है, वह पूरी तरह से झूठी है। बीजेपी नेता ने दावा किया कि उद्धव सरकार अपनी नाकामियां छिपाने के लिए बेवजह के मुद्दों में उलझ रही है। देवेंद्र फडणवीस ने अपनी जांच कराए जाने के बयानों पर भी जवाब देते हुए कहा कि मैं महाराष्ट्र की जनता के लिए काम कर रहा हूं, इसलिए कार्रवाई से डर नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे की मांग मान ली है। राज ठाकरे ने पीएम को चिट्ठी लिखकर महाराष्ट्र में बढ़ते कोरोना को रोकने पांच मांगे रखी थी, जिनमें हॉपकिंस जैसी कंपनियों को वैक्सीन उत्पादन की मंजूरी देने की मांग शामिल थी, जिसे प्रधानमंत्री ने मान लिया। आज राज ठाकरे ने खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी साझा की। राज ठाकरे ने लिखा है कि 100% वैक्सीनेशन का लक्ष्य पूरा करने हमने जो मांग की थी उसे पीएम ने मान लिया है, इसलिए उनका आभार। यदि इसी तरह केंद्र सरकार का साथ मिलता रहा तो एकजुट रहकर हम कोरोना जैसे संकट को हरा पाएंगे।
महाराष्ट्र के परिवहन मंत्री अनिल परब ने कोरोना मरीजों तक ऑक्सीजन की सप्लाई को अबाधित रखने के लिए ग्रीन कॉरिडोर बनाने का ऐलान किया है। परिवहन मंत्री अनिल परब ने कहा कि ऑक्सीजन टैंकर हॉस्पिटलों तक जल्द और आसानी से पहुंचे, इसके लिए सरकार गंभीरता से काम कर रही है। अधिक टैंकर चालकों की व्यवस्था कर रही है। इसमें एसटी बस चालकों की भी मदद ली जाएगी। परिवहन मंत्री ने यह भी माना कि कोरोना लॉकडाउन के कारण कुछ वाहन चालकों के गांव जाने से दिक्कत हो रही है, लेकिन उसे जल्द ठीक कर लिया जाएगा। दरअसल ऑक्सीजन आपूर्ति के त्वरित परिवहन के लिए रेलवे ने ग्रीन कॉरिडोर बना रखा है। नवी मुंबई के बीजेपी विधायक और पूर्व मंत्री गणेश नाइक ने सिडको एमडी संजय मुखर्जी को खत लिखकर नवी मुंबई महानगर पालिका के लिए 25 करोड़ की सहायता राशि देने की मांग की है। दरअसल महानगर पालिका अकेले कोरोना महामारी को रोकने में जुटी है। गणेश नाइक की मांग है कि जिस तरह सिडको ने मुंबई में जंबो कोविड केयर सेंटर बनाने में बीएमसी की मदद की, उसी तर्ज पर नवी मुंबई मनपा को भी मदद करना चाहिए। गणेश नाइक ने याद दिलाया है कि सिडको यहाँ के किसानों की जमीनें लेकर आज अमीर कंपनी बनी है, इसलिए जब नवी मुंबई शहर आज महामारी के संकट में है, तब सिडको को 25 करोड़ की मदद करने में हर्ज नहीं होना चाहिए। नवी मुंबई की एपीएमसी मंडियों और कारोबारी ठिकानों पर काम करने वाले माथाड़ी कामगारों को भी अति आवश्यक सेवा कर्मियों का दर्जा देते हुए उन्हें बस और ट्रेन में यात्रा की परमिशन देने की मांग की गई है। माथाड़ी नेता नरेंद्र पाटिल ने उद्धव सरकार से माथाड़ी कामगारों को बीमा कवच और फ्रंटलाइन वर्कर का दर्जा देने की मांग की है। माथाड़ी नेताओं का कहना है कि एपीएमसी अति आवश्यक सेवाओं में शामिल है, फिर इसमें काम करने वाले माथाड़ी कामगारों को फ्रंट लाइन वर्कर की तरह सेवा सुविधा क्यों नहीं मिलनी चाहिए। दरअसल अब तक दर्जनों माथाड़ी कामगार कोरोना से जान गंवा चुके हैं। आज Khabar Din Bhar में मेरे साथ इतना ही, दीजिए हमें इजाजत, लेकिन दूसरी खबरों के लिए आप देखते रहिए tv1India live. नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1Indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।